Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankre and I am your quant teacher at this beautiful wonderful channel MBA Wallah by pw. तो दोस्तों हमारी फाउंडेशन बैच की जोरदार शुरुआत हो चुकी है cat 2023 के लिए। बहुत जल्द हम पायनियर बैच लेकर आ रहे हैं, लेकिन जो सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट डिमांड है आप लोगों की कि सर एक बार cat 2023 का सिलेबस डिस्कस कर दो, नहीं तो फिर सिलेबस ही नहीं पता, कुछ और ही पढ़ लिया, जाना था जापान पहुंच गए चीन। ठीक है, तो यस गाइज, यही बात, इसी चीज, यही डायलेमा को दूर करने के लिए आज का सेशन है। cat 2023 का पूरा सिलेबस डिस्कस करूंगा कि कौन से सब्जेक्ट्स है, हर सब्जेक्ट में क्या-क्या पार्ट है। वैसे आपको मोटा-मोटी सब पता है, लेकिन फिर भी देख लो, एक दो चीजें एक्स्ट्रा ही समझ जाएगी, है ना। तो चलो गाइज शुरू करते बिना किसी देरी के cat 2023 की Syllabus Discussion. सबसे पहले तो हम एक एलिजिबिलिटी डिस्कस कर लेंगे हार्डली एक मिनट में, फिर उसके बाद मेजर सब्जेक्ट कौन से आते हैं cat 2023 में, और उन सब्जेक्ट में सब टॉपिक्स कौन से आते हैं, जैसे कि Subject Wise Syllabus, है ना। तो ये सब चीजें हम जानेंगे गाइस। सबसे पहले हम देखते हैं एलिजिबिलिटी की तरफ। तो यार एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वैसे तो आपको मालूम है कि कैट हम क्यों दे रहे हैं, एमबीए करना है। तो एमबीए के लिए सबसे बेसिक एलिजिबिलिटी क्या है, ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन कंप्लीट होना जरूरी है। तो यस, कैट आप कब दे सकते हो, आपके ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में, या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में अगर दे भी दो तो उसका स्कोर वैलिड नहीं है। वो आपको अगर आप 99.9 परसेंटाइल या 100 परसेंटाइल भी लेकर आए फर्स्ट ईयर ग्रेजुएशन में, तो कोई भी एमबीए कॉलेज आपको एडमिशन फिर भी नहीं देगी। तो एक तो आपका फाइनल ईयर में होना जरूरी है, तब आप कैट अपीयर कर सकते हो, जो कि वैलिड होगा आपके एमबीए एडमिशन के लिए, या फिर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना जरूरी है, जो रिपीटर्स होते हैं, वर्क एक्सपीरियंस वाले स्टूडेंट्स एस्पिरेंट्स होते हैं। ठीक है गाइज, तो यस एलिजिबिलिटी सिंपल है कि आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट चाहिए। जब आप एमबीए में एडमिशन लो तो आप फाइनल ईयर में दे दो, और ग्रेजुएशन में भी कम से कम 50% चाहिए। यस, कैटेगरी टू कैटेगरी थोड़ा और कम होता है ये परसेंट रिक्वायरमेंट, लेकिन यस जनरल और ओपन कैटेगरी की बात करो तो मिनिमम 50% इज रिक्वायर्ड। लेकिन प्रोफाइल बिल्डिंग इंपॉर्टेंट है ना, तो 50% दिमाग में मत रखना, हमें फोड़ना है एकेडमिक्स में भी, तब आपका प्रोफाइल स्ट्रांग होगा। लेकिन क्राइटेरिया 50% का है फॉर ओपन जनरल, और जैसे मैंने कहा कैटेगरी के लिए और थोड़ा कम हो जाता है। अगेन गाइज, सर एज का कोई लिमिटेशन है? नहीं, there is no limitation for age. 55 साल का या 60 साल का जवान इंसान भी इसको दे सकता है। सर आपने अभी जवान कहा 60 साल का? यस, क्योंकि जिसमें पढ़ने की लगन है यार, 60 साल की उम्र में, 55 साल की उम्र में वो कभी भी दिमाग से बूढ़ा नहीं होता, है ना। तो yes, there is no age barrier. Sir number of attempt? No, number of attempt का भी कोई बैरियर नहीं है। तो सिंपल एलिजिबिलिटी है, ज्यादा इसमें हम अब डिस्कस नहीं करेंगे। और जो मेन हमारा कंसर्न है आज के सेशन का सर सिलेबस, उसके बारे में बात करते हैं गाइज। तो सबसे पहले आता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, सबसे क्रूशियल, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे डरावना टॉपिक। लेकिन ये डरावना बिल्कुल नहीं है अगर बेसिक से पढ़ो, और फाउंडेशन बैच में आप देख ही रहे हो गाइज, सिंपल है, बहुत ईजी है, अगर बेसिक कंसेप्ट से पढ़ो तो बहुत आसान है। ठीक है, सो क्वांट्स क्रूशियल इसलिए भी है क्योंकि मेजॉरिटी स्टूडेंट मैथ से थोड़ा डरते हैं, कांपते हैं, क्योंकि बेसिक क्लियर नहीं होता। लेकिन अगर बेसिक क्लियर हो जाए तो सबसे इंटरेस्टिंग भी है, और ये बात आप अब विटनेस कर रहे हो थ्रू our foundation batch.
ठीक है गाइस। और क्वांट्स का दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी है कि जो सेकंड सेक्शन है logical reasoning and data interpretation, इसमें भी ऑलमोस्ट 50% आपका मैथमेटिकल नॉलेज काम आता है, क्योंकि डीआई भी कंप्लीट मैथ से भरा हुआ है ना। इसमें कभी जो भी रेशो के फॉर्म में केसेस आ जाती है, चार्ट्स आ जाते हैं, है ना, परसेंटेज यूज हो जाता है, एवरेज यूज हो जाता है। इस बार तो टाइम स्पीड डिस्टेंस यूज हो गया था cat 2022 में, प्रोबेबिलिटी यूज हो गई थी। तो यस, इसलिए क्वांट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, खुद भी एक सेक्शन है और सेकंड सेक्शन में भी लगभग 50% या उससे ज़्यादा काम आ जाता है। तो yes, first subject is quant, second logical reasoning and data interpretation, and third is guys verbal ability and reading comprehension, जिसको हम प्यार से वी ए आर सी बोलते हैं। यार पैटर्न हर साल वेरी होता है, लेकिन लास्ट 2 ईयर से पैटर्न बिल्कुल सेम रहा है। अगर आप क्वांट की बात करो तो 22 क्वेश्चंस क्वांट के आए हैं, एल आर डी आई के 20 क्वेश्चंस आए हैं और वर्बल एबिलिटी के 24 क्वेश्चंस आए हैं। ठीक है, तो ये उनका मोटा मोटी ऑलमोस्ट इक्वल वेटेज है, थोड़ा बहुत एक दो क्वेश्चन कम ज्यादा, लेकिन ऑलमोस्ट तीनों सेक्शन का इक्वल वेटेज है। ऑलमोस्ट पैटर्न बदलते रहता है, तो नॉट नेसेसरी कि यही पैटर्न 23 में आएगा, आ भी सकता है क्योंकि 21 22 का सेम था। तो इसलिए मैंने आपको पुराना पैटर्न बताया, quant 22, L R D I 20 and V R C 24, लेकिन इट माइट चेंज। लेकिन लगभग तीनों सेक्शन का वेटेज सेम है, बट क्वांट यानी कि मैथ्स का वेटेज सबसे ज़्यादा इसीलिए है क्योंकि सिंपल सी बात है, आप देख रहे हो पूरे एग्जाम में से 50% ऑलमोस्ट मैथ्स का नॉलेज होना ज़रूरी है पूरे सिलेबस के, क्योंकि ये पूरा सेक्शन मैथमेटिकल है और ये आधा सेक्शन मैथमेटिकल है, और इसीलिए मैथ्स सही कर लो यार। अगर मैथ्स सही नहीं है तो डरने की बात नहीं, MBA Wallah टीम आपके साथ है और इसलिए MBA Wallah टीम पे आपको एक नहीं बल्कि दो दो क्वांट टीचर है गाइस, टेंशन नहीं है। बाकी एल आर डी आई और वी आर सी तो फर्स्ट क्लास है ही। कम ऑन नाउ क्वांट्स की बात करेंगे हम कि सर आपने मेजर सब्जेक्ट तो बता दिए, लेकिन इन सब्जेक्ट्स के अंडर में क्या-क्या आते हैं थोड़ा सा वो सामग्री हमें दे दो। तो गाइज ये रहा आपके सामने पूरा पिक्चर। क्वांट ये बेसिकली 5 सेक्शन से बना हुआ है, arithmetic, algebra, number system, geometry and modern maths. लेकिन अगर आप कई पिछले 3-4 साल की बात करो ना, तो सबसे ज्यादा डोमिनेटिंग सेक्शन कोई रहा है तो वो रहा है arithmetic and algebra. Yes guys, सबसे ज्यादा डोमिनेटिंग सेक्शन अगर कोई रहा है तो वो अरिथमेटिक है और अलजेब्रा है, सबसे ज्यादा अरिथमेटिक और इक्वली अलजेब्रा। तो क्या क्या आता है अरिथमेटिक में, तो वही सब चीजें गाइस जो अभी मैंने अपने फाउंडेशन बैच में स्टार्ट की है, ratio, proportion, percent, time speed distance, time work, interest, profit loss, mixture alligation and so on. तो यार ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। पार्टनरशिप वेरिएशन भी आपने देखा, रेशियो प्रपोर्शन का ही एक एक्सटेंडेड वर्जन है। उसके बाद प्रॉब्लम्स ऑन एजेस हम करते हैं जिसमें रेशियो भी यूज होता है, एवरेज भी यूज होता है, मिक्सचर एलिगेशन, रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चन, ठीक है। देन टाइम वर्क में पाइप सिस्टम भी कवर हो जाता है। टाइम स्पीड डिस्टेंस में relative speed, races, circular track, boats, train, ये सब कवर होता है guys, and simple compound interest.
ये मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट है अरिथमेटिक के लिए। फिर बात करते हैं कि सर इसका क्या, अलजेब्रा। तो यस, अलजेब्रा में एक तो बेसिक सीख लेना, अलजेब्रा का कि इक्वेशन क्या होता है, एक्सप्रेशन क्या होता है, आइडेंटिटीज क्या होती है। उसके बाद लीनियर इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, बहुत धांसू तरीके से राहुल सर ने भी इसकी शुरुआत कर दी है, है ना। तो ये दो सेक्शन तो स्टार्ट हो चुके हैं अपने फाउंडेशन बैच में। Now higher order polynomial, inequality, logarithm, थोड़ा सा ये जब सेक्शंस आते हैं तो स्टूडेंट डरते हैं, लेकिन अगेन बोल रहा हूँ गाइस, डरना किसी भी चीज़ से नहीं है, क्योंकि हर एक चीज़ का बेस होता है, फाउंडेशन होता है, उसको पकड़ लो तो सब आसान है, उसको ना पकड़ो तो सब गया। और हम वही पकड़ाने में आपकी हेल्प करेंगे कि आप बेस को पकड़ते चलो तो आखिरी तक डटे रहोगे, कब एडवांस लेवल निकल जाएगी आपको समझेगा भी नहीं। इतना इंपॉर्टेंट इंटरेस्ट और सिंपल सी मेथड में हम आपको हर चीज़ें बताएंगे। उसके बाद नंबर सिस्टम में गाइस बेसिक्स, फ्रैक्शन क्या होता है, डेसिमल, डिविजिबिलिटी रूल, ये सब बातें करेंगे। फिर finding last digit and two last digit, last two digits निकालने के क्वेश्चंस होते हैं। ट्रिक बेस्ड है ये पूरा का पूरा सेक्शन ट्रिक बेस्ड है, टेंशन नहीं। रिमाइंडर थ्योरम निकालने का ट्रिक है, LCM SCF, trailing zeros, base system, सब निकालने के ट्रिक्स है गाइस, ठीक है। सर्ड्स इंडाइसेस जो खुद एक बाकी पूरे क्वांट्स में काम आने वाला टॉपिक है, इंडाइसेस के रूल ऑलमोस्ट हर जगह काम आ जाते हैं। फिर ज्योमेट्री में basics of geometry, lines, angle, triangle, circle, quadrilateral, polygon, ये सब चीज़ें और उनकी प्रॉपर्टीज, ये प्रॉपर्टी बेस्ड है। जैसे मैंने कहा ये ट्रिक बेस्ड है, ये प्रॉपर्टी बेस्ड है। ज्योमेट्री मोस्टली स्टूडेंट ऑप्शन में डालते हैं अपने स्कूलिंग में और इस वजह से वो इस सेक्शन से डरते हैं। गाइज अगेन बोलूंगा, अगर इसको प्रॉपर्टी टू प्रॉपर्टी सही से कर लो तो बहुत इंपॉर्टेंट हलवा और टाइम बचाने वाला टॉपिक होता है ये एग्जाम में, ठीक है। Then coordinate geometry, X Y axis होता है ना वो वाला, mensuration, area, volume, surface area, cube, cuboid, sphere, cylinder, cone and trigonometry. लेकिन अगेन टेंशन नहीं, फिकर नॉट, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री भी एकदम बेसिक लेवल तक है, ठीक है गाइस। एंड मॉडर्न मैथ्स दोस्तों, permutation, combination, probability, set theory, Venn diagram, statistics का एकदम बेसिक पार्ट है ना, बहुत कोरिलेशन, रिग्रेशन वगैरह एडवांस तक नहीं, basic part. And sequence series, A P, G P, H P, ये सब। अब ये सेक्शन ऐसा है मॉडर्न मैथ्स जो मेजोरिटी स्टूडेंट, अगर मैंने मतलब इस सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस से बस दो ही फीडबैक देखे, किसी किसी को ये सेक्शन एकदम हलवा लगता है, इजी लगता है, और किसी किसी को सबसे टफ लगता है। ये सेक्शन के बारे में मैंने मॉडरेट स्टूडेंट देखे ही नहीं कि सर थोड़ा बहुत आता है, थोड़ा बहुत नहीं। एक तो बच्चा बोलता है कि सर ये सेक्शन बेस्ट है, या फिर बोलता है सर ये सेक्शन ऑप्शन में डालूं, पूछता है। तो अगेन नहीं, ऑप्शन में तो कुछ नहीं डालना है, क्योंकि क्वांट्स में हर टॉपिक इक्वली इंपॉर्टेंट है। ये दो सेक्शन भले ही डोमिनेटिंग रहे, लेकिन एक भी एग्जाम ऐसी नहीं कि जहां इनके क्वेश्चंस नहीं आए हैं। और एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन कब क्लिक कर जाए यू नेवर नो, तो करना सब है, ठीक है। और हम सब कराएंगे। सबसे ज्यादा सिलेबस वास्ट इसी का है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी यही है, क्योंकि डायरेक्टली तो यहाँ यूज होता ही है, इनडायरेक्टली आप देखोगे डीआई में भी यूज होगा। जैसे मैंने कहा था इस बार थोड़ा बहुत प्रोबेबिलिटी वाली केस थी, टाइम स्पीड स्पीड डिस्टेंस वाली केस थी, डीआई में तो ये रेशियो परसेंट यूज होते ही है, ठीक है। तो यस, इसलिए इस सेक्शन के लिए हम दो दो कौन टीचर आपके साथ है। तो यस, अब बात करेंगे दोस्तों हम L R D I, logical reasoning and data interpretation. और अगर इसमें हम देखें क्या क्या आते हैं, देखो गाइस यहाँ पर भी मैंने direct L R, indirect L R ये दो पार्ट लिए हैं। जैसे कि यहाँ मैंने ऐसा कुछ भी नहीं बोला था, यहाँ मैंने कहा था सब इंपॉर्टेंट है, सब डायरेक्ट सिलेबस है। अब यहाँ मैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कभी ये जो इनडायरेक्ट एल आर आप देख रहे हो ना, इनडायरेक्ट एल आर, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आपको कैट में नहीं मिलेंगे। हाँ, अगर आप ओमेट की बात करो, स्नैप, एनमैट, आईआईएफटी, सीईटी, सीमैट, इन पर डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं, होते हैं। लेकिन अगर आप बात करो गाइस कैट की, तो कैट में इन पर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होते जिनको मैंने इनडायरेक्ट एलआर बोला है, ठीक है। Alphabetical test, then number and letter series, कभी भी इन पर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। डायरेक्शन सेंस टेस्ट, भले इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होते, लेकिन ये यहाँ यूज होता है। कई बार डायरेक्शन सेंस टेस्ट का यूज, ये जो डायरेक्ट एलआर है ना, this is the actual syllabus of CAT. LR का जो सिलेबस है कैट का वो ये है। बट अगर आप ओमेट भी एस्पेरेंट हो, मतलब ओमेट भी देने वाले हो, क्योंकि ओमेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, I I F T, SNAP, NMAT बहुत इंपॉर्टेंट है, सीईटी में जमनालाल बजाज जाता है। तो बेसिकली अगर आप ओमेट भी दे रहे हो तो ये सब चीज़ें इक्वली इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप आज हम कैट की बात कर रहे हैं तो ये डायरेक्ट सिलेबस है, लेकिन थोड़ा बहुत ये भी करना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि पजल्स हो गया, सीटिंग अरेंजमेंट हो गई, इसमें आपको कभी-कभी डायरेक्शन सेंस यूज हो जाता है, ठीक है। ब्लड रिलेशन कभी-कभार वो उसमें घुसेड़ देते हैं, समझ रहे हो। तो इन चीज़ों का इनडायरेक्ट यूज यहाँ पे आपको हो ही जाता है, और ये है डायरेक्ट सिलेबस। तो गाइज ये सारा indirect coding, decoding, syllogism, ranking, clock calendar, input output, ये image test, water image, mirror image, ये एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग में आता है। मतलब अगर आप ये लास्ट दो टॉपिक देखो ना गाइज, तो ये तो फिर ओमेट में भी ना के बराबर है, एक्सेप्ट सीईटी। अगर आप महाराष्ट्र सीईटी टारगेट कर रहे हो जमनालाल बजाज के लिए, सिद्धम के लिए, तो डेफिनेटली वहां पे एक बहुत क्रूशियल सेक्शन होता है सीईटी में एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग का। अंडर रीजनिंग, रीजनिंग के सेक्शन में एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग के 25-30 मार्क के क्वेश्चंस होते हैं। तो उसमें ये सारा mirror, mirror image, water image, image test, pattern based images जो होती है वो यूज होती है, ठीक है। हालांकि वाटर और मिरर पे भी अब ना के बराबर क्वेश्चंस आ रहे हैं, लेकिन फिर भी जो इमेज वाले क्वेश्चन है सबसे ज़्यादा सीईटी में यूज होते हैं। बाकी ओमेट का तो है। ये रहा आपका कैट का actual linear arrangement, circular arrangement, seating की बात कर रहे हैं हम, फिर उसमें भी मिक्स कॉम्प्लेक्स अरेंजमेंट, फिर गेम टूर्नामेंट, क्वांटिटेटिव रीजनिंग। देखो नाम ही है क्वांटिटेटिव रीजनिंग, मतलब क्वांट और रीजनिंग दोनों का क्लब।
जो रीजनिंग होगा यानी logic, reasoning is all about logic, तो रीजनिंग तो होगा लेकिन उसमें उतना ही इंपॉर्टेंट थोड़ा सा मैथ्स का भी रहेगा, मतलब मैथमेटिकल रीजनिंग रहेगा, उसमें थोड़ा सा मैथ्स यूज होगा, फिर वो रेशियो हो सकता है, परसेंट हो सकता है, प्रोबेबिलिटी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। देन क्रिटिकल पार्ट, यार इस सेक्शन ने तो इस बार मतलब ऑलमोस्ट हर, हर एक प्लॉट में आया था नेटवर्क डायग्राम का क्वेश्चन, ठीक है। Directly indirectly critical part network diagram इस cat 22 के बाद एकदम बूम में आ चुका है, तो 23 के लिए भी शानदार पढ़ेंगे गाइस आप सुराना सर से। Truth and lie, grouping, team formation and mix variety. Mix variety मतलब दो चार चीजों को मिक्स करते हुए, ठीक है। तो ये एक मोटा मोटी आपका एलआर का डायरेक्ट सिलेबस है और ये डेटा इंटरप्रिटेशन, क्योंकि लॉजिकल रीजनिंग एंड डीआई, तो डीआई क्या होता है, pie chart, histogram, bar diagram, line diagram, है ना, टेबल, टेबुलर फॉर्म, केसलेट्स, तो ये सब चीजें इसमें मिक्स चार्ट, मिक्स चार्ट मतलब एक ही इसमें आपको बाई चार्ट, पाई चार्ट भी आ गया, टेबल भी आ गया, या लाइन डायग्राम भी आ गया, हिस्टोग्राम भी आ गया, तो mix chart and L R based D I, ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाउ डेज, मतलब इस पिछले एक दो कैट से ये काफ़ी चल रहा है, तो इस बार भी इस पर काफ़ी फोकस रहेगा हमारी प्रिपरेशन में। तो यस यार गाइज, ये एक ओवरऑल सिलेबस है एल आर डी आई का for CAT, and overall ओमेट को पकड़ो तो ये एल आर के टॉपिक भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। और अब बात करते हैं last but not the least V R C section की। तो वीआरसी सेक्शन में सबसे डोमिनेटिंग पार्ट अगर कोई है तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, सबसे डोमिनेटिंग, मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन इसी से है, मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन, ये आपको पैटर्न ओवरऑल पता ही होगा, है ना। तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन भाई ये तो सबसे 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 क्रूशियल है, कुछ भी ऑप्शन में डाल दो इसको डाल ही नहीं सकते ना, तो वीआरसी ऑलमोस्ट ऑप्शन में चला जाएगा। तो yes, reading comprehension, odd man out, हालांकि इस बार इस पे क्वेश्चन नहीं थे ऑड मैन आउट पे। Para jumbled, para summary, para completion, ये इस बार नया टॉपिक बूम में आया, para completion and sentence completion. तो यहां तक ऐसा समझो ये कैट का एक्चुअल या इंपॉर्टेंट सिलेबस है। उसके बाद फिर ये सपोर्टिंग सिलेबस, वीआरसी के लिए ये पार्ट एक एक्चुअल सिलेबस है, इंपॉर्टेंट है, इतना तो करना ही है। और ये सपोर्टिंग, फिर थोड़ा वो क्या आ गया, रूट वर्ड्स, इडियम्स, ये भी it's a part of vocab only. Critical reasoning, assumption, conclusion, मतलब स्टेटमेंट दिया होता है और फिर तीन चार अजम्पशन होते हैं और बोला जाता है कि बताओ ये स्टेटमेंट किस अजम्पशन के बेसिस पे दिया गया है, या स्टेटमेंट दिया जाता है और कंक्लूजन्स होते हैं और सिलेक्ट करना होता है कि ये स्टेटमेंट का कंक्लूजन क्या निकलेगा। क्रिटिकल रीजनिंग, सोचो और आंसर दो, no need of pen and paper, बस सोच के आंसर देना है। Critical thought, fact, inferences, strong weak argument, ठीक है, part of speech, grammar, fill in the blank and verbal analogies. तो ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी करना पड़ेगा, एक ओवरऑल चैंपियन बनना है तो। तो yes guys, this is all about overall syllabus for CAT 2023। Quants, L R D I, V R C, उसके अंडर में सब टॉपिक क्या आते हैं। क्वांट का तो पूरा वास्ट सिलेबस है, मैंने बताया पांचों सेक्शन का, arithmetic, algebra, modern maths, geometry and number system. L R में भी बताया कि डायरेक्ट क्या करना है, लेकिन वो डायरेक्ट करने से पहले थोड़ा तो इनडायरेक्ट का नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि वो कभी-कभार इसमें यूज होता है। जैसे मैंने डायरेक्शन सेंस कहा, ब्लड रिलेशन कहा, ठीक है, उसके बाद डी आई हमने देखा, and the last V R C. V R C में भी भाई रीडिंग कॉम्प्रहेंशन मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेकिन उसके लिए सब चीज़ें काम में आएगी ही। ठीक है गाइस, तो सिंपल सी बात है। और भी कोई वीडियोस आप चाहते हो कि सर इस पर्टिकुलर टॉपिक पे बनाओ तो आप कमेंट करो गाइस, हम कमेंट पढ़ते हैं और बेशक आपके लिए उस पर हम काम करेंगे। समझ गए? ठीक है गाइस, कोई भी क्वेरी है कमेंट करो। Thank you so much, bye bye, good day, take care, enjoy.